MP में congress को खड़ा करने वाले ब्राह्मण ठाकुर नेताओं की कोई खैर खबर लेने वाला ही नहीं है।
देखिए, congress खुद हाशिए में है और जिस तरह से congress की लीडरशिप है उस दृष्टि से मुझे लगता है कि congress की नीति, नियत, नारा और नेता सारे जनता ने नकार दिए हैं।
हालात ये हैं कि congress के ठाकुर और ब्राह्मण नेता अपने राजनीतिक पुनर्वास की आस में हाशिए पर पड़े हुए हैं।
विवेक तनखा जी वो ब्राह्मण वर्ग से आते हैं, तो ऐसा नहीं है कि ये कोई गणित है, लेकिन ये एक जिस समय कोई डिसीज़न लिया जाता है वो डिसीज़न के समय जो स्थिति रहती है उसमें बहुत चेंज हो जाते हैं।
सत्ता और संगठन का तगड़ा अनुभव रखने वाले ये ब्राह्मण और ठाकुर congress नेता की ये उम्मीदें हैं कि ये जो OBC सेंट्रिक politics Congress कर रही है, इसमें कभी ना कभी उन्हें ठोकर तो लगेगी, और जैसे ही ठोकर लगेगी वैसे ही उनमें ये उम्मीद है कि उनका राजनीतिक करियर फिर से शुरू हो सकता है। इसीलिए ये वीडियो को आज आप पूरा जरूर देखें। मैं हूं सार्थक नायक और आप देख रहे हैं Khabar Bebak। MP Congress ने क्या ब्राह्मण ठाकुर नेताओं से तौबा कर ली है? ये सवाल सुनकर आप हैरान हो रहे होंगे, लेकिन फिलहाल यही सच्चाई है, क्योंकि मध्य प्रदेश congress में इस वक्त ठाकुर ब्राह्मण नेताओं के बजाय सारी सियासत सिर्फ obc नेताओं के इर्द गिर्द ही घूम रही है। दरअसल पीसीसी चीफ जीतू पटवारी obc वर्ग से, महिला congress अध्यक्ष विभा पटेल obc वर्ग से, एनएसयूआई अध्यक्ष आशुतोष चौकसे obc वर्ग से, यूथ congress अध्यक्ष मितेंद्र दर्शन सिंह obc वर्ग से, किसान congress अध्यक्ष दिनेश गुर्जर obc वर्ग से, सेवा दल अध्यक्ष योगेश यादव obc वर्ग से ताल्लुक रखते हैं। एमपी के 48% वोट हासिल करने के सियासत में congress ऐसे उलझी है कि पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह, पूर्व नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह, पूर्व विधायक लक्ष्मण सिंह, पूर्व मंत्री प्रियव्रत सिंह सरीखे हाशिए पर पड़े नेताओं और उनके संगठनात्मक अनुभव को भूल ही गई है। खैर, ब्राह्मण ठाकुर नेताओं को नजरअंदाज करने के सवाल पर congress नेता पीसी शर्मा भारी मन से क्या कह रहे थे, आप भी सुनिए।
सर, congress party का सबसे बड़ा मुकाबला जिस दल से है उस दल का अध्यक्ष ब्राह्मण है, वीडी शर्मा वहाँ से अध्यक्ष हैं। तो मध्य प्रदेश congress में ब्राह्मणों और ठाकुरों को पूरी तरीके से इग्नोर किया गया है। जितने भी फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन है सब में obc की लीडर हैं, अध्यक्ष भी obc का है।
नहीं, देखिए, ऐसा है कि जब कमलनाथ जी अध्यक्ष थे, मुख्यमंत्री भी रहे वो, और उसके बाद चेंज हुआ तो उसमें जीतू पटवारी जी आए हैं, और ये एक सतत प्रक्रिया है। सुरेश पचौरी जी ये बात अलग है कि चले गए भारतीय जनता पार्टी में, लेकिन वो मध्य प्रदेश congress के अध्यक्ष रहे थे 2008 में, उनके नेतृत्व में उस समय चुनाव लड़ा गया था। बाकी आज की परिवेश में देखें तो मीडिया प्रभारी मुकेश नायक वो ब्राह्मण है, और राज्यसभा का हम अगर देखें तो दिग्विजय सिंह जी और जो हमारे एडवोकेट विवेक तनखा जी वो ब्राह्मण वर्ग से आते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये कोई गणित है, लेकिन ये एक जिस समय कोई डिसीज़न लिया जाता है वो डिसीज़न के समय जो स्थिति रहती है उसमें बहुत चेंज हो जाते हैं। लेकिन अगर मुख्यमंत्री की बात करें तो मोतीलाल वोरा जी, शुक्ला जी, ये सब ब्राह्मण थे और मुख्यमंत्री रहे। दिग्विजय सिंह जी, अर्जुन सिंह जी मुख्यमंत्री रहे और ठाकुर थे। तो ये एक सब चीज़ों का एक समय रहता। अध्यक्ष में कांतिलाल भूरिया जो उससे आते थे, आदिवासी, वो भी रहे।
नहीं, नए ज़माने की बात करें, राहुल गांधी जाति जनगणना की बात करते हैं, राहुल गांधी OBC vote bank की बात करते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं OBC की 48% वोट हासिल करने के लिए संगठन में बिल्कुल भी जगह नहीं मिली है?
तो नहीं, ये जिस चीज़ जैसे मुद्दा उन्हें उठाया अभी कि जो नियुक्तियां की जा रही थी केंद्र सरकार के द्वारा बगैर किसी यूपीएससी उसके बगैर उसके, तो उन्हें उठाया तो वापस लेना पड़ा ना, सरकार नहीं माना ये गलत हो रहा है, मानना पड़ा इनको। तो ये जनगणना तो इसलिए भी होना चाहिए कि अगर परिसीमन करना है आपको या दूसरी करना है, ये जो बार बार ये चिल्लाते हैं बीजेपी वाले की माइनॉरिटी ऐसी बढ़ रही है, तो वो भी पता लगेगा ना कितने हैं क्या हैं। भाई फैक्ट्स सामने आए। राहुल गांधी जी का ये है कि फैक्ट्स सामने आए।
नहीं, मैं congress संगठन की बात कर रहा हूँ सर।
वो तो मैंने बताया ना किस समय कैसी क्या परिस्थिति रहती है, उस परिस्थिति में ये सब नियुक्तियाँ तो जब पीसीसी बनेगी तो उसमें बहुत से ब्राह्मण, ठाकुर और तमाम लोग मैं समझता हूँ कि उम्मीद सब बनाएंगे। और हमारे प्रभारी जो हैं जितेंद्र सिंह ठाकुर हैं बाबू, तो ये सब कॉम्बिनेशन है, ये पूरा संगठन जो होते हैं ये सब कॉम्बिनेशन का गेम है, जिसको कहना चाहिए कॉम्बिनेशन गेम। तो जब जैसा कॉम्बिनेशन की आवश्यकता होती है वैसा कॉम्बिनेशन बन जाता है।
दरअसल मध्य प्रदेश में ठाकुर ब्राह्मणों की तकरीबन 12% आबादी है। मध्य प्रदेश की 70% सीटों पर यह निर्णायक भी है। कई सीटें तो ऐसी हैं जहां सिर्फ ठाकुर ब्राह्मण नेताओं के इशारे पर वोट इधर से उधर हो जाता है। शायद इसलिए बीजेपी ने अध्यक्ष के तौर पर ब्राह्मण नेता वीडी शर्मा की तैनाती की। दोनों चुनावों के पहले खत्म हो चुके कार्यकाल का भी एक्सटेंशन कर ये संदेश दिया कि बीजेपी सामान्य वर्ग के साथ खड़ी है। सत्ता में आने के बाद भाजपा के ब्राह्मण नेता राजेंद्र शुक्ला को डिप्टी सीएम बनाकर ब्राह्मणों को साधा।
जबकि नरेंद्र सिंह तोमर को विधानसभा अध्यक्ष, गोविंद राजपूत, प्रद्युमन सिंह तोमर को कैबिनेट मंत्री बनाकर ठाकुरों को साध लिया। जाहिर है congress की जाति जनगणना का एजेंडा पार्टी के भीतर ही फेल होता नजर आ रहा है, लिहाजा अब सवाल भी खड़े होने लगे हैं।
देखिए, congress खुद हाशिए में है और जिस तरह से congress की लीडरशिप है उस दृष्टि से मुझे लगता है कि congress की नीति, नियत, नारा और नेता सारे जनता ने नकार दिए हैं। इसलिए जो congress खुद हाशिए में होगी वो ये इक्वेशंस पे क्या काम करेगी। और जहाँ तक हम मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में चार ही जातियाँ मानी गई हैं, गरीब, किसान, युवा, इन सारे और महिलाएं, इन सारे विषयों को लेकर सभी को एक साथ समाहित करते हुए भारतीय जनता पार्टी काम करती है और हम विकास के मॉडल पे काम करते हैं। ये जातिवाद जैसे शब्दों पे congress ही काम कर सकती है।
फिलहाल congress के भीतर सामान्य वर्ग के ब्राह्मण ठाकुर नेताओं में जमकर असंतोष है, लेकिन खुलकर कोई अपना दर्द बयान नहीं कर पा रहा है। आलाकमान भी congress के सामान्य वर्ग के नेताओं के भीतर बढ़ रहे और पनप रहे इस असंतोष को अब तक भांप नहीं सका है। सुरेश पचौरी जैसे ब्राह्मण नेता के पार्टी छोड़ने के बाद भी congress ने सबक नहीं लिया है। खैर, बीजेपी congress के भीतर गड़बड़ा चुके जातीय समीकरण का सियासी माइलेज लेने की तैयारी कर चुकी है बीजेपी। जाहिर है मुश्किलें congress की बढ़नी तय हैं।
तो बात यह है कि मध्य प्रदेश में congress के पास ब्राह्मण या ठाकुर समाज के नेताओं की कोई कमी तो नहीं है, लेकिन उनके लिए क्या प्लान है congress का? obc की मध्य प्रदेश में 50% पॉपुलेशन है और congress का ये obc politics करने के बावजूद लोकसभा में तो उन्हें खाली हाथ वापस आना पड़ा और विधानसभा में भी करारी हार का सामना करना पड़ा। तो क्या congress को अब अपनी रणनीति को लेकर आत्मचिंतन करने की जरूरत है? और साथ ही साथ आखिर इन ब्राह्मण और ठाकुर नेताओं का क्या? ये obc politics के चलते उनको तो बैक सीट में बैठा दिया गया है, तो आखिर उनका क्या फ्यूचर है अभी और congress ने उनको लेकर क्या रणनीति बनाई हुई है? शायद ये सवाल उन नेताओं के मन में भी है, पर कोई पूछने को तैयार नहीं। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। इसी तरीके के पॉलिटिकल एनालिसिस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं हूं सार्थक नायक और आप देख रहे हैं Khabar Bebak.